So hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसा आप सब? तो फ्रेंड आज का जो वीडियो है आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज जो मैं आपसे बात करने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर वो आपके जो कार की या बाइक्स की, बेसिकली आज जो मैं बात करूँगा वो कार की बैटरी के ऊपर करने वाला हूँ। बाइक को अभी हटा देता हूँ, टू व्हीलर को यहाँ से हटा देता हूँ। अभी जो फोर व्हीलर होती है उसके बैटरी के बारे में मैं बात करने वाला हूँ कि जो आपकी कार की बैटरी है वो जल्दी ख़राब क्यों होती है, और अगर ऐसे ही आपके साथ भी हो रहा है कि बैटरी आपकी जो है काफ़ी जल्दी ख़राब हो गई, तो क्या-क्या कुछ मैं ऐसे टिप्स आपको बताऊंगा जिससे आप अपनी जो बैटरी की लाइफ है वो बहुत ज़्यादा एक्सटेंड कर सकते हैं। भले ही आपकी बैटरी पे जो भी हो चार से पाँच साल की वैलिडिटी हो उस बैटरी की, उसका लाइफ स्पैन हो, बट उससे भी ज़्यादा आप चला सकते हो अगर ये टिप्स आप फॉलो करते हो तो। इस वीडियो के अंदर पूरे मैं आपको टिप्स बताऊंगा और बहुत ईजी टिप्स हैं जो कि आप फॉलो कर सकते हो और आपकी जो बैटरी की लाइफ है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। और जो बैटरी आपकी अगर ड्रेन हो रही है काफ़ी ज़्यादा तो वो भी उसका भी एक सोल्यूशन है, उसके भी आप बच सकते हो। तो वीडियो एंड तक देखते रहिए। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट करके आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले तो मैं आपको कुछ रीज़न बता दूं किस वजह से जो आपकी बैटरी है वो जल्दी डाउन हो जाती है, जल्दी ख़राब हो जाती है। पहले कुछ आपको मैं कुछ रीजंस बताऊंगा पॉइंट टू पॉइंट, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसके क्या टिप्स है, क्या सोल्यूशंस है। पहला जो रीजंस आता है वो आता है कि आपकी क्रैंकिंग जो आप करते हो, जबकि चाबी आप गाड़ी स्टार्ट जब करते हो तो बहुत ज़्यादा आपको क्रैंकिंग नहीं करना है। अगर आपकी गाड़ी एक सेल्फ में स्टार्ट हो जा रही है बस सफिशिएंट है वो, आप एक सेल्फ में मारो और गाड़ी आपकी स्टार्ट हो जा रही है, बहुत बढ़िया। लेकिन कई बार ऐसा होता है एक सेल्फ में भले ही आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाती है, बट कोई कोई लोग बहुत लंबा क्रैंकिंग उसे करते रहते हैं। और सबसे ज़्यादा मैं आपको बता दूं कि जो भी करंट और जो आपकी बैटरी का करंट जो लगता है सबसे ज़्यादा, वो आपकी क्रैंकिंग के टाइम लगता है। जो आपकी स्टार्टर मोटर होती है वो सबसे ज़्यादा एनर्जी आपके बैटरी से कंज्यूम करती है आपके क्रैंकिंग के टाइम पर। भले आपके जो पावर विंडोज है, आपके जो म्यूजिक सिस्टम है, वो इतना जो एनर्जी है वो कंज्यूम नहीं करते हैं जैसे कि आपका जो स्टार्टर मोटर है जितना करती है, क्योंकि स्टार्टर मोटर आपकी गाड़ी को स्टार्ट करती है और उसे बहुत ज़्यादा एनर्जी लगती है, बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी वो कंज्यूम करती है आपके बैटरी से। तो क्रैंकिंग आप यही ट्राई करो कि बहुत कम क्रैंकिंग में आप अपनी कार को स्टार्ट करो। जो भी अगर एक सेल्फ में स्टार्ट हो रही है तो एक सेल्फ देके आप रुक जाओ, नहीं तो कोई कोई लोग बहुत ज़्यादा लंबा उसको क्रैंक करते रहते हैं और उसके बाद गाड़ी स्टार्ट करते हैं। तो ऐसा आपको नहीं करना है। यहाँ पे आपकी जो बैटरी है वो बहुत ज़्यादा ड्रेन हो सकती है। ऐसे में एक बार हो जाएगा, दो बार हो जाएगा, तीन बार अगर आप करते हो तो ठीक है, लेकिन अगर आप रेगुलरली बेसिस पर अगर आप यही कर रहे हो तो आपकी जो बैटरी है वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाएंगी। भले ही उसकी वैलिडिटी पाँच साल की क्यों ना हो, तो उससे जल्दी वो ख़राब हो जाएंगी। ये बहुत एक बैड हैबिट है आप सभी के। तो ये चीज़ सबसे पहले आप इम्प्रूव करो, ये ऐसा मतलब लॉन्ग क्रैंकिंग ना करो।
दूसरे रीज़न पे बढ़ता हूँ मैं। दूसरा रीज़न ये है कि आप अपनी गाड़ी जो है वो बहुत शॉर्ट डिस्टेंस के लिए लेकर जाते हो। लाइक एक किलोमीटर, डेढ़ किलोमीटर या दो किलोमीटर का अगर डिस्टेंस है तो उसमें जो आपकी कार है वो आप लेके जाते हो। तो ऐसे में होता क्या है, जब आप कार में बैठोगे तो एक आप क्रैंकिंग वहाँ करोगे, वहाँ जो आपकी बैटरी है वहाँ से एनर्जी कंज्यूम हुई है और गाड़ी इतनी चली ही नहीं है और आपका जो बैटरी है वो ऑल्टरनेटर से कनेक्ट। ऑल्टरनेटर क्या करता है, आपकी बैटरी जो है उसे कंटिन्यूअस चार्ज करते रहता है। बट ऐसा नहीं कि बहुत शॉर्ट डिस्टेंस पे चार्ज तो करेगा, कुछ ना कुछ अमाउंट में चार्ज करेगा, लेकिन जितना होना चाहिए उतना नहीं हो पाएगा वो। जितना सफिशिएंट मतलब बहुत कम एनर्जी वो प्रोवाइड कर पाएगा, बहुत कम वो चार्ज कर पाएगा। ऐसे में मतलब कोई काम की बात नहीं है ये। तो अगर आप शॉर्ट डिस्टेंस के लिए जाते हो तो पहले तो अवॉइड करो कि शॉर्ट डिस्टेंस पे आप ना जाओ। अगर आपके पास टू व्हीलर है तो अगर शॉर्ट डिस्टेंस में जा रहे हो तो टू व्हीलर से आप जाओ। एक डेढ़ दो किलोमीटर गाड़ी चलती है, उसमें जो बैटरी आपकी वो चार्ज नहीं हो पाती है और जब आप गाड़ी स्टार्ट करते हो तो वहाँ जो आपका एनर्जी बहुत ज़्यादा वो ले लेते हैं बैटरी से। और बैटरी मतलब एक तरह से ये है, बैटरी उतनी चार्ज नहीं हो पाई है जितने कि उसको एनर्जी ले ली गई है, ऐसा हो गया ये। तो शॉर्ट डिस्टेंस वो आप अवॉइड करो। तो ये है दूसरा रीज़न। अब मैं बढ़ता हूँ तीसरे रीज़न के बारे में। तीसरा रीज़न जो है वो है कि आपकी जो कार है कई मतलब बहुत लॉन्ग टाइम के लिए खड़ी हुई है। अब एक बात मैं आपको बता दूं तो आपको ये लगता होगा कि गाड़ी जब मैं ऑफ कर देता हूँ तो जो बैटरी है उससे कोई भी एनर्जी नहीं जाती, बट ये गलत है। आपकी जो कार है बहुत ज़्यादा एडवांस है, उसके अंदर क्लस्टर मीटर्स होते हैं, सेंसर्स होते हैं और सिक्योरिटी सिस्टम्स होते हैं। तो ये जो सिस्टम है ये आप जब गाड़ी बंद भी कर देते हो, भले एक आपने गाड़ी छोड़ दी बंद करके, लेकिन फिर भी अंदर की जितनी भी चीज़ें हैं वो सब एक्टिवेट रहती है। लाइक आपके सिक्योरिटी सिस्टम्स हो गया, क्लस्टर मीटर हो गया, जो भी जितने भी सेंसर है वो सब एक्टिवेट रहते हैं। लाइक आपकी जो वॉच हो गई, जो क्लस्टर मीटर पे जो आपकी वॉच दिखती है वो भी एक्टिवेट रहती है। तो ये सब चीज़ें अंदर में चलते रहती है और ये जो एनर्जी है वो आपके बैटरी से लेते हैं। तो ये ये नॉर्मल है, ये तो लेते ही है हर एक गाड़ी में, ऐसी कोई गाड़ी नहीं है जिसमें ये सब चीज़ें ना चले, ये सब चीज़ें चलती है। बट अब मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ कि अगर आपकी गाड़ी बहुत लॉन्ग टाइम के लिए खड़ी है या आपको पता है मैं कि मैं कहीं बाहर जा रहा हूँ और मेरी जो गाड़ी है वो हफ्ता दस दिन या पंद्रह दिन तक खड़ी रहेंगी, तो एक चीज़ यहाँ आप करो कि आपका जो बैटरी का निगेटिव टर्मिनल है उसे आप निकाल लो। कोई भी निगेटिव निकालो या पॉजिटिव निकालो, कोई एक जो टर्मिनल है वो आप वहाँ उसे निकाल के रख दो। ऐसे में क्या है, जो एनर्जी है वो आपकी लगेंगी नहीं, जितने भी आपके अंदर के सिस्टम है गाड़ी के वो सब ऑफ हो जाएंगे, जितने भी चीज़ें हैं वो सब ऑफ हो जाएंगे। तो ऐसे में क्या है, जो आपकी बैटरी है जिस कंडीशन में आपने रख के गए थे उसी कंडीशन में वो रहेंगी, जितनी चार्ज थी उतनी ही वो रहेंगी, यानी कोई भी एनर्जी उसको लगेंगी नहीं, कोई भी एनर्जी वहाँ खींची नहीं जाएंगी उसके अंदर से। तो ये चीज़ आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। अगर बहुत लॉन्ग टाइम के लिए गाड़ी खड़ी है तो ये चीज़ आप करो, बैटरी की लाइफ इससे काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है।
और ऐसे में आपके लिए भी ये अच्छी बात है। लेकिन अगर आप चलाते हो गाड़ी, यानी रोज़ नहीं भी चलाते हो तो हफ्ते में एक बार निकालते हो या पाँच दिन में एक बार, चार दिन में एक बार, या हफ्ते में आप दो से तीन बार चलाते हो, तो ऐसे में बैटरी का टर्मिनल निकालना एक बेवकूफ़ी है। तो ऐसा बिल्कुल भी आपको नहीं करना है कि कई सारे लोग ये करते हैं कि डेली का बस वो कार चला के आते हैं और टर्मिनल निकाल के रख देते हैं। तो ये चीज़ मत करो आप, क्योंकि रोज़ रोज़ ये सही नहीं है। क्योंकि एक तरह से आपको ये बताऊँ कि जो भी आपकी गाड़ी के जितने भी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जितने भी सेंसर्स है, जो भी आपका सिस्टम वर्क करता है आपकी गाड़ी के बंद होने पर, वो एक तरह से रीसेट भी हो जाता है। अगर आप बैटरी का टर्मिनल निकाल के रखते हो तो जितना भी सिस्टम है वो रीसेट हो जाता है। तो एक बार चलेगा ये रीसेट होना, दो बार, तीन बार, लेकिन आप डेली बेसिस पे ये कर रहे हो कि रोज़ आप जब गाड़ी चला के आ रहे हो और निकाल के रख दे रहे हो, तो ये सही नहीं है कि रोज़ एक सिस्टम को रीसेट करना, ये गाड़ी के लिए अच्छा नहीं है। ऐसे में हो सकता है कि आपको दूसरी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए, क्लस्टर मीटर में प्रॉब्लम आ जाए या कुछ और सेंसर में प्रॉब्लम आ जाए, क्योंकि रोज़ रोज़ एक ही चीज़ को रीसेट करना तो ये सही नहीं है। तो ये चीज़ भी आपको अवॉइड करना है कि अगर लॉन्ग टाइम के लिए गाड़ी खड़ी रहने वाली है तो टर्मिनल आप निकाल लो, बैटरी लाइफ बहुत बढ़ जाएंगी आपकी। तो फ्रेंड अब मैं बताता हूँ कि सोल्यूशन क्या है इसका। पहली बात यह है कि जो भी जितनी भी ये सब चीज़ें आपको नहीं करना है, जो कि मैंने रीज़न बताया, ये चीज़ आपको अवॉइड करना है। बिल्कुल आप अच्छे से ये वीडियो चेकआउट अगर आपने करे होंगे तो आपको समझ गया होगा कि क्या-क्या चीज़ें नहीं करना है। एक चीज़ और मैं बताता हूँ कि बैटरी की लाइफ आप कैसे अच्छे से बढ़ा सकते हो। जैसे आपको कई बार प्रॉब्लम होती है कि बैटरी एकदम से ड्रेन हो गई है, आपकी सेल्फ भी नहीं ले रही है, तो ऐसे में आप क्या करो, अगर बहुत आप नहीं चलाते हो गाड़ी, गाड़ी आपकी खड़ी रहती है, तो आप ये ट्राई करो कि एक से दो दिन बाद आप अपनी गाड़ी को कम से कम स्टार्ट करें। और स्टार्ट करने पे आप ये ट्राई करें कि आप जब गाड़ी को स्टार्ट करते हैं कुछ देर रखें, जब तक आपका जो, अ, सक्शन फैन नहीं होता है, आपका जो आप कह सकते हो कि आप जो रेडिएटर कहते हो, जहाँ जो सामने आपका फैन होता है सक्शन फैन, तो वो जब तक ऑन ना हो जब तक आप अपनी गाड़ी को स्टार्ट रखो। क्योंकि वो जब फैन कब ऑन होता है, जब एक गाड़ी एक टेम्परेचर पे पहुंच जाती है, जितना टेम्परेचर गाड़ी को रिक्वायरमेंट होती है उतने टेम्परेचर पे वो पहुंचने के बाद वो फैन जो है वो सक्शन उसका स्टार्ट कर देता है, गाड़ी को ठंडा करना शुरू हो जाता है। तो इतने देर आप चालू रखो कि जो आपका फैन है ऑन होने तक, उतने देर। तो ऐसे में आपकी जो बैटरी है वो भी थोड़ी चार्ज होंगी, उसे भी थोड़ी एनर्जी प्रोवाइड होंगी, और एक तरह से मतलब ऐसा नहीं डेड जो हो जाती है बैटरी, वो आपको दिक्कतें नहीं आएगी। कुछ ना कुछ परसेंट में आपकी बैटरी चार्ज रहेंगी और सेल्फ में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी अगर गाड़ी नहीं चलती है तो। अगर आपकी रनिंग है अच्छी खासी तो कोई दिक्कत नहीं है, आप नहीं भी ऑन करेंगे तो चलेगा। तो ये चीज़ें आपको ट्राई करना है और ये कुछ रीज़न निकलते हैं जिस वजह से आपकी जो बैटरी की लाइफ वो कम हो जाती है और बैटरी जल्दी ख़राब होती है। अगर आपको ये बैटरी अपनी बचाना है तो यही सब चीज़ें आपको फॉलो करना ज़रूरी है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।